दकपिल शर्मा का शो और हसी के टहा के ना लगें रूठा इंसान भी इस शो को देखने के बाद हसी से लोट पोट हुजाता है हर अपते कपिल पाजी अपने दकपिल शर्मा शो में किसी ना किसी गैस्ट को लेकर आते हैं इसवार कपिल शर्मा कुछ सिंगर रैमा को सेट के बाहर से अंदर तक लाते हैं और वहाँ मीडिया उन्हें देखते ही उनसे स्टैप करने को बोलते हैं उनसे हसी टहा के कर लेते हैं हाला कि उस वक मजाग नहीं हो रहा था कपिल रैमा को हाथों के इशारे से उनके काम डाउन स्टैप करने लगते हैं तो वो भी शुरू हो जाते हैं और उसी दौरान कपिल के सेट के बार अलाया फर्निच बाला भी स्पॉट होती हैं और वो भी रैमा से हाथ मिलाती हैं उन्हें अपना इंचो देती हैं और जैसे ही अलाया और रैमा की मुलाकारत होती है उससे पहले रैमा की मैनेजर उनके कान में कुछ गुद गुदाती है हो सकता है कि रैमा को यहां की लैंग्वेज और लोग समझ नहीं आए जिसकी वज़ह से पास वाली महिला उन्हें बार बार कान में कुछ ना कुछ गाइद कर रही है कपिर शर्मा की कॉमेडी शो पर अब जो दिखने वाला उसका जादू दुनिया भर के म्यूजिक फैंस पर खुब चड़ने वाला है जिहां कपिर शर्मा के शो पर कोई ना कोई बलकि पॉपुलर सॉंग काम डाउन के सिंगर रैमा भी आए जो की नाई जिरिया से है इस शो में आगे क्या कुछ दिखने वाला है इसे लेकर फैंस में वेचैनी जरूर बढ़ गई होगी हलाकि यहां हम आपको दिखा रहे हैं कि वो नजारा जिसमें इस सिंगर के हिट गाने काम डाउन पर कपिर शर्मा भी थी रखते नजर आए और कपिर शर्मा ने तो सारी हादे ही पार कर दी रहमा के डान्स स्टैप तो समझ में आ रहे थे लेकिन उस वक्त कपिल को क्या हो जाता है उन्हें तो पहले कभी इस तरह का फणी डान्स करते नहीं देखा गया रहमा तक अपने डांस स्टैप खत्म कर चुके थे लेकिन कपिल का डांस खत्म होने का नाम ही ने लिया था उनके हाथ पर रुख ही नहीं रहते अपने ही मच पर उट पटांक हर कते करके क्या कपिल ने रहमा की बेज़ती की क्योंकि रहमा और कपिल दोनों ही एक दूसरे के डांस स्टैप से कही ना कही अंजान भी थे लेकिन कपिल ने रहमा से बाते करते करते उनका खूम मजा भी लिया उनसे ऐसी बाते की लोग हसी से लोट पोट होगे बता दें नाइजेरियन सिंगर रहमा भारप के टूट पर रहमा पहले मुंबाई, दिली और हैदरवाज जैसे जगह पर शो करने के बाद कपिल के शो दा कपिल शर्मा में दिखाई देंगे कपिल शर्मा ने अपने शो के खास एपिसौड का फीर, इंस्टा पर पोस्ट कर दिया जिसमें रहमा काम-डाउन गाने पर थिरकते भी है और गादे भी है कपिल उनके गाने पर स्टैप मिलाने की कोशिश करते हैं ऐसी स्टैप करते हैं कि उनका भी मजाग बनता है और साथ ही रहमा का भी मजाग बनता है क्या उन्होंने रहमा के डांस स्टैप का मजाग बनाया है कभिर शर्मा ने इस वीडियो को श्यर कर लिखा है काम डाउन नहीं हो सकता क्योंकि यहां सेट पर रहमा जो है कभिर शर्मा शो सच में इंटरनेशनल शो बनता जा रहा है तो हां बताते चलें कि इससे पहले शो में कई और इंटरनेशनल सेलबरिटीज जैकी चैन और ब्रैट क्ली भी नज़र आ चुके हैं कुछ यूजर्स ने का पिश्वर्मा से डिमांड की कि दा केडला स्टोरी वालों को भी बु आदे की नाइजेरियन रैपर रैमा विजिंग दा वॉर्ण वाई जैसे मुजिशियन सॉंग और वीर्स मुजिक बनाने के लिए फेमस हैं रैमा ने अपने डेव्य स्टूडियो एलबम रेव एंड रोजस में 11 फरवरी 2022 को कमडाउन रिलीस किया ता उसके बाद फिर 25 और उनकी उम्र का भी अंदाजा नहीं लगाया जा सकता किया अक्ट और 14 साल के हैं इस उम्र में भी लोग उनके फिटनेस और स्मार्टनेस पर मरते हैं और किसी जमाने में ना जाने कितनी लड़कियों ने जितेंदर पर जान भी कुरवान कर दी थी और उसकी एक वज़ा जुतेंद्र का वाइट कोट हुआ करता था कहा जाता है कि जुतेंद्र जब भी वाइट कोट पहनते थे तो लोग उनके इसकदर दिवाने पागल हो जाते थे कि लड़किया नदी में कूद कर जान भी दे चुकी हैं इसके बास से जुतेंद्र को वाइट कोट पहनने से मना क दिया गया था वाइट कोट पर पावंदी लगा दी गई थी और ये तो रही पुरानी बाद लेकिन आज भी जब जितेंद वाइट आउटफिट्स पहमते हैं तो वो नई जवाने के स्टार्स को पीछे करते हुए सारी लाइम लाइट बटोड लेते कभी सोचा है कि 80 साल की उम्र में भी जितेंदर की फिटनेस अभी वी वैसी ही क्यों है आज भी जितेंदर उम्र के हिसाब से बूड़े नहीं लगते हैं जबकि आज के टाइम में 50 साल के बाद से इंसान के चहरे पर और शरीर पर बुड़ापा नजर आने लगता है जितेंदर के एक काबिल दोस् सब छोड़ कर सिर्फ अपनी फिटनेस का ध्यान दिया है सुनकर हैरानी होगी कि जितेंदर ने 25 साल से चावल को हाथ तक नहीं लगाया चावल को देखना या छूना तो छोड़ दीजिए चावल में अच्छा खासा फैट होता है ऐसे में जितेंदर ने ना केबल चावल को छोड़ा बलकी तला भुना खाना भी छोड़ रखा है आज भी जितेंदर सिफ सैलेट से ही अपना पेट भरते हैं आज 18 साल की उम्र में भी जितेंदर अपनी डाइट को जारी रखते हैं और ये सब बात खुद शक्ती का पूर ने बताया उन्होंने कहा कि एक्टर जितें जब शूटिंग पर हुआ करते थे तो वो सिफ सलात खाते थे वह भी वह अपना टिफिन में लेकर आते थे बाहर का वह कुछ भी नहीं खाते थे शूटिंग के वक्त भी वह सुबा चार बजे उठ कर सेट के चारो तरब वॉक करते थे और सुबा उठने की आदत उन्हें आज भी है शायद इसी आदत की वज़े से जितेंद्र आज भी फिट हैं और उनके लिए लोग दिवाने हैं। मशूर अदकारा उर्वर्षी रोटेला ने हाली में कांस फेस्टिबल 2023 की ओपनिंग डे पर शिरिकत की। इस कांस में उर्वर्षी और पंत की शादी का जश्ण भी मनाया गया। जैसे ही साथ के लोगों को उर्वर्षी ने अपनी शादी का इशारा दिया। वैसे ही खुशी से पागा लोग उर्वर्षी के लिए जश्ण मनाने लगे। पंत को भी बदाईयां मिलने लगी इस कांस फेस्टिवेल के लिए उन्होंने पिंक गाउन कैरी की दी उन्होंने अपने कुछ फोटोज और वीडियो इंस्टाग्राम पर शियर कर दिये उर्वर्शी का स्टाइलिश लुक अब एंटनेट पर सुर्किया बटो रहा है लेकिन सबसे जादा टॉकिंग पॉइंट टून का नेक पीस बन गया उर्वर्शी ने आउटफिट्स के साथ एलिगेटर डिजाइन का नेक पीस और मैचिंग यरिंग्स पहने जो आप चर्चा का विशह बन गए कांस फेस्टिवल के शुरू आज 16 मही को हुई और ये 27 मही तक च हो चुकी है आपको बताते हैं इस बार कांस में अनुषक शर्मा और सनी लियोनी भी डिवीव करने वाली हैं लेकिन इस कांस में सबसे जादा उर्वर्शी की चार्चा हो रही है जब रूर्वर्शी का नाम अशूर के ट्रिश्व पंद से जुड़ गया तो कुछ तो मसाल नहीं थी इसके साथ उन्होंने कहा था कि आरपी का मतलब राम पोथी नहीं समझ रही थी क्योंकि वो इनके साथ एक प्रोसेक्ट कर रही हैं लेकिन जब भी उर्वर्शी कोई पोस्ट शियर करती हैं तो फैंस को इंडियन क्रिकेट रिशव पंद जरूर याद आ जाते हैं कुछ लोग तो यहीं बोलें कि उर्वर्शी ने गले में जो घडिया लटकाया है कहीं उसमें रिशव पंद की फोटो तो नहीं है कुछ हसते हुए बोले अब तो जूम करके देखना ही पड़ेगा कुछ तो यह भी बोले कि पंद के नाम का मंगल सूतर है उर्वर्शी के नेक पीस को लेकर तरह तरह के ऐसे मेजा क्या कॉमेंट किये जाने कुछ तो यह भी बोलते दिखे कि उर्वर्शी और पंद की शादी करने ही जाने उर्वर्शी अब पंद से शादी करके ही मानेगी और हमें तो यकीन है कि कान से लोटते ही उर्वर्शी पंद से शादी ही कर लेंगी मतलब फैंस भी उर्वर्शी और पंद की शादी कराने में जिद्ध पराड़े में जैसे आपको क्या लगता है क्या वागई पंद उर्वर्शी की शादी जल्द हो जाएगी ये जोड़ी आपको कैसी लगती है